प्राचीन समय की बात है, एक समुद्र के किनारे एक गुरू अपना आश्रम बना कर रहा करते थे, हजारों शिश्यों उनसे ज्ञान ग्रहन करने के लिए, दूर दूर से उनके पास आकर रहते थे, गुरू का ज्ञान देने का तरीका भी बड़ा ही अनूठा था, शुरुव उसके बात में वो अपने शिश्यों को उपदेशों के माध्यम से ज्ञान देते थे, उसके बाद वो अपने शिश्यों को उस ज्ञान का अनुसरन करने के लिए कहते थे, उस ज्ञान को अपने व्यवहारिक जीवन में उतारने को कहते थे, एक बार उस आश्रम में एक समरा अपने बेटे को लेकर पहुंचा, उस समराट ने उस गुरु से प्रार्थना की, कि आप मेरे बेटे को अपने आश्रम में रहने दें, और अपने तरीके से उसे ज्ञान दें, उसे इस आश्रम में बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगना चाहिए, कि वो किसी समराट का बेटा है, अगर तुम अपने आपको दूसरों से बड़ा समझोगे, तो तुम ज्यान ग्रहन नहीं कर पाओगे, अगर तुम्हें ज्यान ग्रहन करना है, तो तुम्हें दूसरों की तरह अपने आपको साधारन समझना होगा, यही ज्यान ग्रहन करने की सबसे पहली सीड़ी होती है, आज से तुम्हारे बेटे की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर रही। यह कहकर गुरू समराट के बेटे को अपने साथ लेकर समुद्र के किनारे टहलने के लिए निकल गए। आश्रम के बाकी सभी बच्चे उस समराट को देख रहे थे। समराट अपने बेटे को अपने रत पर बिठा कर लाया था, जिस से सभी बच्चे समझ गए थे कि ये लड़का समराट का बेटा है। इसी वजह से आश्रम के सभी बच्चे समराट के बेटे की तरफ आकरशित हो गए थे। जब गुरू समराट के बेटे को लेकर समुद्र किनारे पर टहल रहे थे, तो समराट का बेटा अचानक फूट फूट कर रोने लगा, क्योंकि अभी वो सिर्फ बारह वर्ष का था, और बारह वर्ष की आयू में उसके पिता उसे अपने से दूर छोड़ कर चले गए थे, ये पेटा मैं तुम्हें छुप नहीं कराऊंगा, हो सकता है कि आज मैं तुम्हारे आंसु पोंच दूँ, लेकिन कल तुम फिर अपने आपको अकेला पाओगे, याद रखना, जीवन में इनसान अकेला आता है, और अकेला ही जाता है, जितनी जल्दी जो इनसान इस बात को सम लेता है, वही खुद से प्यार कर पाता है, और जो खुद से प्यार करना जानता है, वो किसी के भी जाने का अफसोस नहीं करता, क्योंकि वो खुद से ही प्यार करता है, धीरे धीरे तुम आश्रम के माहौल में ढल जाओगे, शुरुवात में तुम्हें समस्या आ सकती है, लेकिन कुछ दिनों के बाद तुम इसे आत्मा साथ कर लोगे उसके बाद तुम्हें यही जगा बहुत अच्छी लगने लगेगी ये जगह तुम्हें अपनी महल जैसी लगने लगेगी संध्या हो चली थी समुद्र के दूसरे छोर पर सूरज सीखने लगा था और अपनी लालिमा पूरे आसमान में बिखेर रहा था बड़ा ही सुन्दर द्रिश्य था और गुरू उस शिश्य को अपने साथ लेकर आश्रम में वापस लोट आए उस शिश्य को भी थोड़ी शांत बना मिली क्योंकि गुरू की आँखों में एक अभूत पूर्व शांती जलक रही थी और जब हम किसी एकांत वासी गुरू के आँखों में वो शांती देख लेते हैं तो हमारे हृदय पर से भी सारा भार हट जाता है मन एकदम निर्मल हो जाता है जब समराट का बेटा रात्री का भोजन करने के लिए भोजन कक्ष में पहुँचा तो आसपास के सभी शिष्य उसके पास आने लगे उन सभी को पता था कि ये समराट का बेटा है और अगर हम इससे दोस्ती कर लेते हैं तो उससे हमारा बहुत फाइदा होने वाला है यही सोचकर आश्रम के ज्यादा तर बच्चों ने उसे घेर लिया था बस कुछ बच्चे जो अकेले रहने का महत्व समझते थे जो दिखावे में विश्वास नहीं करते थे वो उस समराट के बेटे के पास जाने की बजाए अपना पूरा ध्यान खाने पर लगा रहे थे और एकांत में बैठ कर अपना भोजन कर रहे थे कुछ दिनों के बाद समराट के बेटे की आश्रम के ज्यादा तर बच्चों के साथ दोस्ती हो गई अब वो आश्रम में उन बच्चों के साथ घूमता उन्हीं के साथ अपना ज्यादा तर समय बिता था आखिरकार समराट का बेटा था सुख सुविधाओं में पला वड़ा था आसपास बहुत से दास और दासियां होते थे आसपास अपने मित्रों से घिरे होना वही दिन चर्या उसने इस आश्रम में भी अपना ली थी ऐसा नहीं था कि गुरु को ये सब पता नहीं था पर गुरु उसे अलग तरीके से ज्ञान देना चाहते थे बच्चों को ज्ञान आप उपदेश दे कर नहीं दे सकते उन्हें साक्षात कार कराना पड़ता है उसके बाद उन्हें वो बात समझ आती है जो आप समझाना चाहते हैं गुरु को ये बात पता थी कि अगर मैं इसे बोल कर बताऊंगा तो ये कभी समझ नहीं पाएगा मुझे इसे दिखाना पड़ेगा इसे एहसास कराना पड़ेगा कि अकेले रहने से ही तुम अपने शक्तियों को जान पाओगे ये सीख देने के लिए गुरु एक दिन उस शिश्य को अपने साथ एक पहाड़ी की चोंटी पर ले गए पहाड़ी पर पहुँचकर गुरु ने उस शिश्य से कहा कि अब तुम्हारा ज्यान पूरा हो चुका है बस एक आखरी रात तुम्हें यहां पर बितानी होगी उसके बाद अगले दिन साम को मैं तुम्हारे राजमहल में तुमको पहुचा दूँगा वो बच्चा तो यह सुनकर बहुत खुश हो गया कि अब मैं वापस अपने राजमहल चला जाऊंगा फिर से मेरे दास और दासियां सारे भोग की वस्तुएं मेरे पास होगी उस शिष्य ने गुरू से पूछा कि गुरू देव मुझे आज रात आप यहां पहाड़ी पर क्यों छोड़ रहे हैं आखिर मुझे कौन सा आखरी घ्यान यहां से मिलेगा गुरू ने मुस्कुराते हुए कहा कि यहां पर चटान के पीछे तुम्हें छिप कर बैठना होगा यहां पर रोज रात को एक बांज आता है तुम्हें उस बांज को देखना है बड़ी गौर से देखना है हर गतिविधी देखनी है और उस बांज को देखने के बाद अगले दिन अगर तुम उस बांज की खूबियां मुझे बता पाए तो मैं तुम्हें तुम्हारे राजमहल वापस भिजवा दूँगा और हाँ, सुभे आने से पहले एक बात पर और ध्यान देना है एक चरवाहा यहां पर अपनी भेडों को चराने के लिए आता है तुम्हें उन भेडों की गतिविधियां भी देखनी है याद रखना बांज की गतिविधी रात को और भेडों की गतिविधी सुभे अगर तुम दोनों की गतिविधी ध्यान से देखकर मुझे बता पाए तो तुम इस आश्रम से हमेशा के लिए आजाद हो जाओगे तुम्हारा ज्यान पूरा हो जाएगा मैं तुम्हारे पिता को कह दूँगा कि ये बच्चा हमारे आश्रम का सबसे ग्यानी बच्चा है ये कहकर गुरू अपने आश्रम में वापस लोट आए और वो बच्चा वहीं पर उस चटान के पीछे खड़ा हुआ उस बांज का इंतजार करने लगा काफी वक्त बीत जाने के बाद वहाँ पर एक बांज अपने बच्चों के साथ पहुँचा समराट के बेटे ने पूरी रात उस बांज की गति विधी बड़े ही ध्यान पूर्वक देखी और सुबह होने के बाद जब चरवाहा वहाँ पर अपने भेडों को लेकर पहुँचा तो उसने एक अभूत पूर्व द्रिष्य देखा उसने देखा कि वो बांज भेड की एक मेमने को अपने पंजों में दबा कर आस्मान में उड़ गया उसने उस भेड के बच्चे का शिकार कर लिया ये सारा दृष्य देख कर वो बच्चा आश्रम में वापस अपने गुरू के पास पहुँचा। इससे पहले की गुरू उससे कुछ पूछते उसने गुरू को प्रणाम करते हुए कहा कि गुरू देव आप आश्रम के सभी बच्चों को यहाँ पर बुला लीजिए। मैं उन सभी पक्षियों में से सबसे अद्भुत और सबसे अलग होता है उदाहरण के लिए। एक तोता हम सभी ने देखा है। तोता बोलता तो बहुत है लेकिन कभी उंचा नहीं उड़ पाता लेकिन एक बांज जो कि हर समय शान्त रहता है वो आकाश को भी छू सकता है। उ चाहे वो कितनी भी उंचाई पर क्यों ना हो चाहे कितना भी बड़ा तूफान क्यों ना आ जाए लेकिन उसकी नजर हमेशा अपने लक्ष पर स्थिर रहती है। आज सुबह जिस बांज को मैंने देखा उसने हर भेड को अपना शिकार नहीं बनाया बलकि उस भेडों के ज अचने क्यों ना आए हमें अपना लक्ष स्पष्ट दिखाई देना चाहिए। दस-बीस अलग-अलग लक्षणों में अपनी उर्जा बरबाद करने की बजाए हमें किसी एक लक्ष पर पूरी एक काग्रता के साथ ध्यान देना चाहिए। तीसरी बात जो मैंने उस बांज अब ही छोटे सोच वाले लोगों के साथ नहीं रहना चाहिए। आखिरकार हम भी वहीं बन जाते हैं जिनके साथ हम रहते हैं। इसलिए या तो बड़ी सोच वालों के साथ रहो या फिर अकेले रहो। क्योंकि जब हम अकेले रहते हैं तभी हम खुद की ताकत और खुद क कमजोरियों को जान पाते हैं कमजोरियों को जान कर उनको दूर कर सकते हैं और अपनी ताकत को जान कर उसका सही इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन वो तब ही संभव होगा जब हम अकेले रहना सीखेंगे चौथी सीख जो हमें एक बांज से लेने चाहिए कि एक बांज हमेशा अपनी सीमाओं से उपर उठकर उड़ता है जब तूफान आता है तो हर एक पक्षी अपने घोसले की तरफ भागता है खुद को छुपाने की जगह ढूंदता है लेकिन बांज ऐसा कुछ भी नहीं करता वो खुद की सीमाओं को तोड़ कर बादलों से भी उपर उड़ने का प्रयास करता है हवाएं उसे धपेरे मारती है पंक उसके भारी हो जाते है पानी और धूल की वजह से उसे कुछ दिखाई नहीं देता लेकिन वो फिर भी आसमान की तरफ उड़ता रहता है और अंततह बादलों से भी उपर निकल जाता है और वहाँ तब तक उड़ता रहता है जब तक मौसम ठीक नहीं हो जाता अपनी सीमाओं को सिर्फ इसी लिए तोड़ पाता है क्योंकि वो समस्या के आने पर उससे घबराता नहीं है उससे डर कर बचने का प्रयास नहीं करता बलकि एक सकारात्मक नजरिया के साथ उसका सामना करता है जीवन में चाहे कितनी भी अर्चने क्यों ना आए हमें उन अर्चनों से लड़ना चाहिए ना कि उनसे डर कर कहीं छिप कर बैठना चाहिए बहादुर तो वो लोग होते हैं जो तूफानों से टकरा जाते हैं कायर तो अपने घर में अपने घोंसले में अपनी जगह ढून कर बैठ जाते हैं पांचवी बात जो हमें एक बांज से सीखनी चाहिए कि बांच कभी भी अपने घोंसले में घास के कोमल तिनके नहीं रखता जो तिनके कोमल होते जाते हैं वो उन्हें निकाल कर फेंकता रहता है उसी तरह चाहे कितनी भी आरामदायक जिंदगी आपको मिली हो लेकिन उस आराम से उपर उठकर अपने आलस्य को तोड़ कर जीवन में मेहनत करते रहना चाहिए जीवन में पसीना बहाना चाहिए शारिरिक मेहनत करनी चाहिए अपने घोंसले से कोमल तिनके उठा कर फेंक दो और आज ही अपने आलस्य को तोड़ कर निकल परो हर दिन अपने आपको चुनोतियां दो, हर दिन मुश्किलों से लडो, क्योंकि वहीं मुश्किलें तुम्हें मजबूत बनाएंगे जंगल के राजा शेर को भी जुंड बनाकर शिकार करते हुए देखा जा सकता है, लेकिन बांज हमेशा अकेला शिकार करता है क्योंकि वह जानता है कि भीड होसला तो देती है, मगर साहस छीन लेती है आदमी को हमेशा अकेले ही आगे बढ़ना होता है, यही कारण होता है कि वह जल, थल और नव सभी जगहों पर अपने शिकार का परचम लहरा सकता है बांज की उम्र लगभग 70 साल की होती है, लेकिन 40 साल में ही उसका शरीर बूढ़ा हो जाता है नाखून उसके पैरों में धसने लगते हैं, पंक उसके शरीर में चिपक जाते हैं, उसकी चोंच मूड जाती है, उसका शरीर भारी हो जाता है ऐसी स्थिती में शिकार करना तो क्या उड़ने की भी हालत नहीं रहती उसकी ऐसे स्थिती में उसके पास सिर्फ दो ही विकल्प होते हैं पहला या तो वो खुद की इस अवस्था को स्वीकार कर ले और भूखा प्यासा मर जाए या किसी दूसरे जानवर का शिकार बन जाए और दूसरा विकल्प ये होता है कि वो छे महीने एक बहुत ही दर्दनाक प्रक्रिया से गुजरे और खुद को फिर से पहले जैसा मजबूत बना ले लेकिन बांज तो बांज है वो दूसरा विकल्प चुनता है इसके लिए वो खुद को एक बहुत ही उंचे पहाड पर ले जाता है जहां वो पहले अपनी चोंच से अपने सारे पंक खीच-खीच कर उखाड देता है और फिर चटान पर पैर मार मार कर अपने पंजे तोड़ देता है उसके बाद उसी चटान पर अपनी चोंच को पटक पटक कर तोड़ देता है और इस लहू लुहान अवस्था में वो खुद को दूसरे जानवरों से छुपाता फिरता है अगले छे महीने तक वो इसी दर्दनाक प्रक्रिया से गुजरता है और इंतजार करता है नए चोंच, नए पंक और नए पंजों का तब फिर वो अपनी नई जिंदगी शुरू करता है और निकल पड़ता है अपने शिकार पर और अगले 30 सालों तक फिर से राज करता है इसलिए समय आने पर हमें भी अपने पुराने आदतों को छोड़ना पड़ता है और कुछ नया सीखना पड़ता है समय के साथ बदलना पड़ता है अपने आपको तयार करना पड़ता है वरना हमारा भी शिकार हो सकता है हम भी पीछे रह सकते हैं इसके बाद समराट के बेटे ने भेडों की विशेशता बताते हुए कहा कि भेड हमेशा जुंड में चलती है उन्हें जुंड में एक साथ चलने से हिम्मत मिलती है लेकिन जैसे ही उन पर शिकार होता है वैसे ही वो भेड तीतर बितर हो जाती है और उस पूरे भेड में से एक भी भेड अपने साथी की मदद करने के लिए वापस नहीं लोटती इससे हमें ये सीख मिलती है कि हमारे साथ कितने भी लोग खड़े हो किसी पर भी यकीन नहीं करना यकीन करना तो खुद पर करना क्योंकि बुरा समय आने पर वो भेड कब तीतर बितर हो जाएगी आपको पता ही नहीं चलेगा गुरु को प्रणाम करते हुए समराट के बेटे ने अपने गुरु से कहा कि गुरु देव अगर मुझ से कोई सीख रह गई हो तो कृपा करके आप बताने की कृपा करें गुरु ने सभी बच्चों को संबोधित करते हुए कहा कि ये सभी बातें जो अभी इस बच्चे ने बताई है वो सब सही है लेकिन ये सारी खूबियां आप लोगों में तभी पैदा हो पाएगी जब आप अकेले रहने का अभ्यास करेंगे